Narasimha Rao की सरकार आती, उस दौरान बाबरी विध्वंस का बार बार जिक्र होता है। मैं दो स्टेटमेंट पढ़ूंगा पहले, आ, narasimha rao की ही स्टेटमेंट है। हम बीजेपी से तो लड़ सकेंगे लेकिन राम से कैसे लड़ेंगे, एक पहला स्टेटमेंट। दूसरा ये था कि मैंने बाबरी विध्वंस इसलिए होने दिया ताकि बीजेपी की मंदिर की राजनीति हमेशा के लिए खत्म हो जाए। ये दोनों स्टेटमेंट और बाबरी विध्वंस का किस तरह से आप देखते हैं इसको?
देखिए, narasimha rao भी वो प्रधानमंत्री थे जिन्होंने बहुत चीज़ें की, पर babri masjid का मुद्दा लेके उनको, अ, मैं नहीं कहूँगी डूबा, क्योंकि जब तक वो पावर में रहे babri masjid बैक बर्नर पे गया, लेकिन उसने हिंदू नेशनलिज्म को बहुत बढ़ावा दिया।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो ये जो आप स्टेटमेंट कह रहे हैं ना, babri masjid गिरती है 6 दिसंबर 1992, उसके 3-4 दिन बाद 4 पत्रकार उनसे मिलने जाते हैं और, अ, प्रभाष जोशी थे और लोग थे, तो और निखिल चक्रवर्ती वो लीड कर रहे हैं, मेन स्ट्रीम के एडिटर थे, बहुत रिस्पेक्टेड जर्नलिस्ट थे और उनके narasimha rao से बहुत अच्छे रिश्ते थे बहुत समय से।
बानवे, नाइन्टी टू, या। हम्म। हम्म।
तो वो जब वो बोले और उन्होंने आधा छेड़ते हुए उनसे कहा, सो हमने सुना कि आप सो रहे थे या पूजा कर रहे थे उस दिन जब babri masjid को गिराया जा रहा था।
हम्म।
तो narasimha rao थोड़ा तुनक के बोले कि दादा, उनको दादा करके बोलते थे, आप स-, आप समझते हो मैं राजनीति नहीं समझता, मैं राजनीति में बड़ा हुआ हूँ, मैंने ये होने दिया क्योंकि मैं चाहता था, वर्ड्स टू दैट इफेक्ट, मैं चाहता था कि जो ये जो चीज़ है भा-, भाजपा के हाथ में वो नहीं रहे, उसकी राजनीति करने आगे बढ़ने के लिए मैं उससे वो कार्ड लेना चाहता था।
हम्म। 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 हम्म।
तो ये narasimha rao ने, अब आज तक हम लोग ये चर्चा करते हैं narasimha rao ने हाथ मिलाया था भाजपा के साथ या narasimha rao ने होने दिया था।
बिल्कुल।
उन्होंने आ, आर्टिकल 356 प्रेसिडेंट्स रूल लगा सकते थे लेकिन नहीं लगाया।
नहीं किया, हाँ।
उनको लगा इससे ज़्यादा बढ़ावा मिलेगा भाजपा को, वो मिसकैलकुलेशन था जो भी था।
हम्म।
पर बाबरी, babri masjid का ध्वस्त हो जाने से, जैसा मैंने कहा, हिंदू नेशनलिज्म को बहुत बढ़त मिली। उनके दौरान में उन्होंने कंट्रोल कर लिया और एक साल बाद वो हिंदी हार्टलैंड की इलेक्शंस भी जीते।
हम्म।
तो उन्होंने हैंडल किया। और वो लोगों ने मुझे कहा और मैंने कोट भी किया है कि narasimha rao अपने आप मंदिर बनाना चाहते थे उसी जगह।
ओके।
और जब गिर गई babri masjid, उसके बाद उन्होंने, अ, एक पूरे हिंदू समाज के, अ, धर्म के जो डिफरेंट सेक्ट्स हैं उनको इकट्ठा करवाया, उन्होंने लोगों को लगाया था और एक ट्रस्ट भी रजिस्टर हुआ था विश्व हिंदू परिषद को बाहर रख के।
हम्म।
वो चाहते थे ये ट्रस्ट के थ्रू मस, ये मंदिर बने वहाँ। लेकिन 1995 में कुछ उनके, उनको लगा कि अभी करने की ज़रूरत नहीं है, मैं पावर में वापस आऊँगा 96 में, तब मंदिर बनाएंगे।
हम्म।
तो उन्होंने मंदिर बनाया नहीं, हालांकि ट्रस्ट रजिस्टर भी हो गया था ये करने के लिए।
हम्म।
तो उनकी मंशा थी वहाँ मंदिर बनाने की।